नमस्कार फ्रेंड्स, Dasha Mata ki Puja ke liye हमें क्या-क्या सामान चाहिए। तो मित्रों, सबसे पहले एक प्लेट ले लीजिए और पीपल के 10 पत्ते ले लीजिए। तो ये पीपल के 10 पत्ते आप पहले दिन ही मंगवा लीजिए या फिर फ़ोटो भी मंगवा सकते हैं माता रानी की, और कुछ फूल मंगवा लीजिए माँ को अर्पित करने के लिए। साथ में हमें लेनी है पीली हल्दी और साथ में लेनी है हमें रोली और दीपक और माचिस। तो ये हमने दीपक और माचिस ले लिया है। कच्चा सूत चाहिएगा हमें, कच्चे सूत से ही हमें 10 तार का 10 गांठों वाला धागा बनाना होता है। तो इस तरह का आपको कच्चा सूत ले लेना है और इसी को ही पीले रंग की हल्दी में भिगोकर हम डोरा बनाएंगे। उसी के साथ वस्त्र रूपी मोली ले लीजिए मित्रों। और उसके बाद आपको लेने हैं 10 पताशे। 10 पताशे, गुलगुले जो भी आप बनाना चाहते हैं भोग प्रसाद के लिए वो आप ले लीजिए। साथ में मित्रों आपको लेने हैं 10 सिक्के। तो यहाँ पर ये मैंने 10 सिक्के ले लिए हैं। तो ये 10 आपको माँ को अर्पित करने के लिए 10 सिक्के लेने हैं। साथ में मित्रों आपको माता को ये खेल खिलौने गहने हल्दी मिले गेहूं के आटे से बनाने हैं और ये आपको अवश्य ही लेने हैं। तो ये सब सामान लगेगा। साथ में एक जल का लोटा ले लीजिए और एक ले लीजिए पेपर। पेपर के ऊपर हमें टिक्कियाँ देनी होती हैं इस तरह से। देखिए सात्विक बनाकर 10 आपने रोली की और 10 मेहंदी की और नीचे हाथ के थापे लगाए जाते हैं। तो ये पहले ही आप सात्विक बनाकर रख लीजिए गणेश जी का आह्वान करते हुए। और साथ में आपको गेहूं के दाने या फिर जौ के दाने लेने होते हैं। सब सामान से ही आप Dasha Mata ki Puja कर सकते हैं। साथ में आप पीला रंग का जो आपका पिछले साल का डोरा था वो भी ले लीजिए। वो हमें माता की तिजोरी में रखकर पीपल के वृक्ष के नीचे छोड़कर आना होता है। तो ये सब सामान हमें Dasha Mata ki Puja के लिए लगेगा। आपको यदि दशा माता की फ़ोटो मिल जाती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो कम से कम सामान हमने आज आपसे शेयर किया है। दशा माता का व्रत करने से घर की आर्थिक दशा सुधरती है, घर में सुख समृद्धि संपत्ति आती है। तो आपको Dasha Mata ki Puja के लिए कम से कम ये सामान तो आपको चाहिए ही। पूजा विधि, कथा और गहने कैसे बनाने हैं ये सब वीडियो भी आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। राधे राधे फ्रेंड।